नमस्कार कबर समय जगत में आपका स्वागत हैं मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम ख़बरों धार धार नगर के उत्तर में इस्थित यह किला एक छोटी पहाड़ी पर बना हुआ है लाल बलुआ पत्थर से बना यह विशाल किला समरधी इतिहास के आईने का जरोखा है धार का यह किला अपने आप में एक पुरातात्विक इतिहासिक एवं सौंदर्य का अप्रतिम उधा किन्तु सुविधाओं इवं व्यवस्थाओं के अभाव में उपेक्षा का सिकार हो रहे इसी प्रकास सम्रध्य विरासत को समीटे हुए पबार बंसकीत चत्रियों तक भी परेटकों का ध्यान आकर्सित नहीं हो रहा और ना ही परेटक वहां तक पहुँच पाते हैं धार क चक बगीचा इवं न्यूपॉइंट विक्सित किये जाएंगे साथी किले पाथवे गार्डन तथा खानपान के स्टॉल भी लगाए जाएंगे धार शहर के निवासियों इवं परेटकों को एक सुविधा युक्त परेटक स्थल मिल सकेगा इसी प्रकार छत्रियों के सौं जिला परेटन एवं पुरातत डेवलप्मेंट बोर्ड जो जिले में गठित है उसकी बैस्ठेक कायोजीत की थी जिसमें यस्पी साहब, सीयो साहब और सभी लोग इसके मेंबर हैं उसमें आज हम लोगों ने कुछ महत्तपुर्ण नेर्ने लिये हैं एक तो हमारे जिले के जो लोग गायक हैं अनन्दी भाई भावेल जो बड़े फेमस हैं जो जिनके नाम से ही धार का लोगईत वड़ा प्रसिद्ध है उनको हम लोगों ने अपने टूरिजम के लिए आज ब्रांड मेस्जर निउक्त किया है तो हमारे जो भी कारक्रम होंगे वो उसमें पार्टि आज उसी बैठक में ये भी विचार आया हमारे पंडे जी जो इस्टेट पुराततो विभाग से आये थे इसके अलावा मांडू के भी पुराततो के सेंट्रल के लिए लोग भी आये थे धार की सबसे बड़ी धरोहर जो है ये हमारा किला है और इस किले को बिरान जैसा इस्तिती में होने से लोग इसका उलोकन भी नहीं कर पाते हैं और एक सहर के लिए बेहतर रूप से इसको डेवलप किया जाने की आवसकता है पंडे जी ने पिछले दो तीन महिनों में काफी प्रयास करके जो उसकी मूर्थियां उसको संद्रश्च अगर समझ जगत के लिए धार से अलताफ खान की रिपूप पर लेटेस नियूर्स सबस्क्राइब टूर चैनल और प्रस्टी बेल आइकॉन